क्यों मिलेगा varun dhawan को मरने के बाद भी दुश्मन का सैल्यूट? Arun Khetarpal की कहानी क्या थी? हेलो दोस्तों, BOLLYGRAD Studioz से मैं हूं सानिया सैफी। दोस्तों, national award winning film Andhadhun के डायरेक्टर श्री राम राघवन की अगली फिल्म आ रही है। नाम अभी नहीं पता, लेकिन कहानी पता है, क्योंकि ये कोई कहानी नहीं, सच्चाई है और हमारे इस कहे का गवाह इतिहास है। ये फिल्म सबसे कम उम्र यानी कि 21 साल में param vir चक्र से सम्मानित आर्मी मैन Arun Khetarpal की जिंदगी पर बेस्ड है। इस फिल्म में Arun Khetarpal का रोल varun dhawan करने जा रहे हैं। वरुण और श्रीराम इससे पहले बदलापुर जैसी फिल्म पर साथ काम कर चुके हैं। Arun Khetarpal की कहानी इतनी ज्यादा दिलचस्प है कि सुनने में ही थ्रिल वाली फीलिंग आती है। हिम्मत और जज्बे से लबरेज ये कहानी खुद ही इतनी ज्यादा फिल्मी है कि आपको सुनते वक्त ही बदन पर गूज़बम्प्स महसूस होते हैं। 14 अक्टूबर 1950 को Pune में पैदा हुए Arun Khetarpal की शुरुआती पढ़ाई लिखाई Sanawar के मशहूर लॉरेंस स्कूल से हुई। इसके बाद उन्होंने NDA join किया। 1971 में वहां से पास आउट होने के बाद उन्होंने ट्रेनिंग के लिए इंडियन मिलिट्री एकेडमी ज्वाइन की। लेकिन इसी वक्त इंडिया और Pakistan के बीच जंग का माहौल बनना शुरू हो चुका था। एहतियातन मिलिट्री एकेडमी के ट्रेनी अफसरों को रेजिमेंट में भेजने का फैसला किया गया। इसी लिस्ट में Arun Khetarpal का भी नाम था। अरुण की कमीशनिंग 17 Poona Horse रेजिमेंट में हुई, लेकिन अरुण की ट्रेनिंग पूरी नहीं हुई थी, इसलिए उनके कमांडर हनूत सिंह ने उन्हें लड़ाई में भेजने से मना कर दिया। काफी मान मनौवल के बाद कमांडर मान गए, लेकिन उन्होंने युद्ध में अरुण की मदद के लिए अपने अनुभवी सूबेदार नंद सिंह को भी उनके साथ भेजा। खबर मिली कि शकरगढ़ इलाके में पाकिस्तानी टैंकर जमा होकर किसी बड़े हमले की तैयारी कर रहे हैं। भारतीय सेना को इस हमले को नाकाम करना था, वरना भारी नुकसान हो सकता था। इंडियन आर्मी ने भी टैंक्स की कतार बनाकर शकरगढ़ की ओर बढ़ाना शुरू कर दिया। 17 हॉर्स रेजिमेंट की एक टीम मौके पर तैनात हो चुकी थी, लेकिन Pakistan की तरफ से हो रहे तेज और भारी हमले के बीच उस टीम के कमांडर ने और टैंक्स की मांग की। मदद के लिए कुछ सीनियर्स के साथ Arun Khetarpal अपना टैंक लेकर बढ़े। थोड़ी ही देर में Pakistan के कई टैंक्स तहस नहस हो गए, लेकिन Pakistan की प्लानिंग अच्छी थी। उनके कई और टैंक्स मैदान में आ गए और इसका खामियाजा भारतीय सेना को भुगतना पड़ा। हमारे टैंक्स पर गोले बरसने लगे और वो बर्बाद होते चले गए। एक गोला Arun Khetarpal की टैंक पर भी लगा। इस हमले में सबसे पहले मौत हुई रेडियो ऑपरेटर नंद सिंह की। अब टैंक में अरुण के साथ ड्राइवर प्रयाग सिंह और गनर नत्थू सिंह बचे थे। गोला लगने की वजह से अरुण की टैंक में आग लग गई थी। रेडियो पर आदेश आया, अरुण टैंक से बाहर निकलो। अरुण ने जवाब दिया, सर मैं अपना टैंक नहीं छोड़ूंगा क्योंकि मेरी बंदूक अभी चल रही है।
I will get these bastards, ये उनके आखिरी शब्द थे। इसके बाद अरुण ने अपना रेडियो बंद कर दिया। वो पीछे हटने की बजाय पाकिस्तानी टैंक्स को खदेड़ने लगे। इस दौरान उन्होंने दुश्मन के 4 टैंक्स अकेले ठिकाने लगा दिए। हालांकि अब अरुण के टैंक ने भी काम करना बंद कर दिया था। मैदान में उनके सामने सिर्फ एक और टैंक बचा था, वो पाकिस्तानी स्क्वाड्रन का टैंक था। अरुण ने फायर कर दिया, लेकिन इतने में ही सामने से भी एक गोला आया और अरुण के टैंक को लगा। पाकिस्तानी स्क्वाड्रन ने तो टैंक से कूदकर अपनी जान बचा ली, लेकिन अरुण टैंक से नहीं निकले। Arun Khetarpal शहीद हो चुके थे। अब पाकिस्तान शकरगढ़ में आगे नहीं बढ़ सकता था क्योंकि उसके टैंक बर्बाद हो चुके थे और इस तरह पाकिस्तान का उस इलाके में आगे बढ़ने की सारी प्लानिंग और स्ट्रैटेजीज धरी की धरी रह गई। 2001 में जब अरुण के पिता अपने पुश्तैनी गांव सरगोड़ा, जो कि पाकिस्तान में है, वहां गए, वहां पाकिस्तान के एक ब्रिगेडियर ने उनकी मेजबानी की। ब्रिगेडियर ने खेत्रपाल को उनका गांव घुमाया और उनके घर भी उनकी खूब खातिरदारी की। बाद में उन्होंने बताया कि वो वही शख्स हैं जिनके हाथों उनके बेटे की मौत हुई थी। टैंक से कूदा वो पाकिस्तानी स्क्वाड्रन ब्रिगेडियर ख्वाजा मोहम्मद नासिर ही थे। ब्रिगेडियर नासिर ने Arun Khetarpal के जज्बे और हिम्मत को सैल्यूट करते हुए पिता खेत्रपाल के सामने ये बात कन्फेस की कि युद्ध में Arun Khetarpal की इसी बहादुरी के लिए मरने के बाद उन्हें देश के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार param vir चक्र से सम्मानित किया गया था। वो ये पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के जवान थे। जब अरुण की मौत हुई तब वो सिर्फ 21 साल के थे। करण जौहर के रॉकेट से लॉन्च होने वाले varun dhawan वो तीसरे कलाकार हैं जो किसी आर्मी ऑफिसर का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है सिद्धार्थ मल्होत्रा। सिद्धार्थ 1999 में कारगिल युद्ध में अपनी बहादुरी के लिए param vir चक्र से सम्मानित होने वाले जवान कैप्टन विक्रम बत्रा की बायोपिक शेरशाह में काम कर रहे हैं। जाह्नवी कपूर कारगिल वॉर में सैकड़ों भारतीय सैनिकों की जान बचाने वाली फ्लाइट लेफ्टिनेंट गुंजन सक्सेना की biopic Gunjan Saxena the Kargil girl में काम कर रही हैं और 14 अक्टूबर यानी कि Arun Khetarpal के जन्मदिन के मौके पर varun dhawan ने उनकी बायोपिक में काम करने का ऐलान किया है। दोस्तों, इस फिल्म से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए जुड़े रहिए BOLLYGRAD Studioz से। मैं हूं सानिया सैफी। जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, लेकिन तब तक प्यार बांटते रहिए।